देखो दोस्तों, आपने एक चीज नोटिस की होगी कि जो बंदा ग्रैंड लीग के अंदर फर्स्ट रैंक लाता है उसकी टीम सबसे यूनिक होती है, सबसे अलग टीम होती है। और क्यों होती है? क्योंकि वो बंदा सारी दुनिया से हटके सोचता है। मैक्सिमम लोग यहाँ पे भेड़ चाल चलते हैं, लेकिन जो एक बंदा सबसे अलग सोचता है उसकी टीम विन करती है। और दोस्तों इस वीडियो में हम कुछ ऐसे प्लेयर के बारे में डिस्कस करेंगे जो आपके लिए ग्रैंड लीग में यूनिकनेस का रोल प्ले कर सकते हैं, यानी आपके लिए डिफरेंट रह सकते हैं दूसरे बंदों से। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वहीं दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए है तीन शानदार प्राइस जिसमें आप जीत सकते हो महिंद्रा थार और दोस्तों आप पा सकते हो पांच हजार रुपए का कैश बोनस। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल D11 teams में। आज हम बात करेंगे Sri Lanka vs Afghanistan के बीच होने वाले एशिया कप के मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा Sharjah के ग्राउंड के ऊपर। 3 सितंबर को शाम को सात बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे 90 के सब्सक्राइबर हो चुके हैं और हमारा टारगेट 100 के सब्सक्राइबर करने का है। तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक या अच्छे कर दीजिएगा। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच हुए last head to head encounter के बारे में। देखो दोस्तों, एशिया कप के अंदर जो पहला मैच खेला गया था वो इन्हीं दोनों टीमों के बीच खेला गया था और वो मैच खेला गया था दुबई के ग्राउंड के ऊपर। और उस मैच में अफगानिस्तान की टीम ने टॉस जीता और पहले बॉलिंग चूज की। और दोस्तों अफगानिस्तान की टीम ने जब पहले बॉलिंग चूज की तो श्रीलंका की टीम पहले बैटिंग करते हुए मात्र 105 रन बना के ऑल आउट हो गई और अफगानिस्तान ने 106 रन बना के 8 विकेटों से वो मैच जीत लिया था, जिसके अंदर प्लेयर ऑफ the match थे फजल हक फारूकी। उस मैच में दोस्तों फजल हक फारूकी को 3 विकेट मिले थे और नवीन उल हक को 1 विकेट मिला था और दोनों प्लेयर पावर प्ले में बॉलिंग करने आए थे और दोनों प्लेयरों ने दोस्तों मिलके श्रीलंका के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन पाथुम निशांका को 3 रन पे आउट किया, कुशल मेंडिस को 2 रन पे आउट किया और असलांका को 0 रन पे आउट किया। यानी तीनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन फ्लॉप हो गए थे इनके सामने। उसके बाद दोस्तों वहां पे अफगानिस्तान की तरफ से मुजीबुर रहमान और मोहम्मद नबी को 2-2 विकेट मिले थे। और उसके बाद दोस्तों जब अफगानिस्तान की टीम ने सेकंड इनिंग में बैटिंग की तो हजरतुल्लाह जजाई ने 37 रन बनाए, गुरबाज ने 40 रन बनाए और इब्राहिम जादरान ने 15 रन बनाए। वहीं दोस्तों श्रीलंका की तरफ से गुणाथलिका ने 37 रन बनाए थे, भानुका राजपक्षे ने 38 रन बनाए थे, करुणारत्ने ने 31 रन बनाए थे, हसरंगा ने 2 रन 1 विकेट और महेश तीक्षणा को कोई विकेट नहीं मिला था। यानी दोस्तों हेड टू हेड बेसिस पे आपके लिए यहाँ पे फजल हक फारूकी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, मुजीबुर रहमान और मोहम्मद नबी दोनों इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, जजाई इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, आर गुरबाज इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, हसरंगा इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये वाला मैच खेला गया था दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के ऊपर और दुबई के ऊपर जो टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करती है उसके जीतने के चांस होते हैं और फर्स्ट इनिंग के अंदर फास्ट बॉलर को थोड़ी स्विंग मिल सकती है।
लेकिन दोस्तों अब वाला मैच खेला जाएगा Sharjah Cricket Stadium के ऊपर और दोस्तों शारजा के ऊपर मैच कोई भी टीम जीत सकती है, बैटिंग फर्स्ट या बैटिंग सेकंड। और दोस्तों शारजा का ग्राउंड थोड़ा स्मॉल है, इसलिए हिट लगाना थोड़ा आसान रह सकता है। लेकिन दोस्तों शारजा की पिच बहुत ट्रिकी पिच रह सकती है। इसके लिए दोस्तों मैंने आपके लिए एग्जाम्पल लिया है। एग्जाम्पल के तौर पर हम लेते हैं बांग्लादेश और अफगानिस्तान का मैच है, वो इसी ग्राउंड के ऊपर खेला गया था और उसमें दोस्तों बांग्लादेश की टीम ने पहले टॉस जीत के बैटिंग चूज की थी और दोस्तों बांग्लादेश की टीम एक सौ सत्ताईस रन बना पाई थी सात विकेट पे और अफगानिस्तान ने एक सौ इकतीस रन बना के सात विकेटों से वो मैच जीत लिया था। उसमें प्लेयर ऑफ the match थे मुजीबुर रहमान, जिन्होंने तीन विकेट चटकाए थे, राशिद खान ने भी तीन विकेट चटकाए थे और अफगानिस्तान की तरफ से आर गुरबाज ने ग्यारह रन, इब्राहिम जादरान ने बयालीस रन, नजीबुल्लाह जादरान ने तैंतालीस रन और हजरतुल्लाह जजाई ने तेईस रन बनाए थे। यानी दोस्तों उस मैच के अंदर स्पिनर का बोलबाला रहा था। अगर दोस्तों उस मैच के ऊपर हम Pitch Report पे जाएं तो यहाँ पे आपके लिए स्पिनर काफी क्रूशियल रह सकते हैं। यानी दोस्तों आपके लिए अफगानिस्तान की तरफ से राशिद खान, मुजीबुर रहमान और मोहम्मद नबी तीनों काफी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं और तीनों को मोस्ट ऑफ टाइम लोग अपनी टीम में लेंगे ही लेंगे। लेकिन दोस्तों अगर अफगानिस्तान की टीम अजमतुल्लाह उमर जजाई की जगह नूर अहमद को मौका देती है तो ये प्लेयर भी आपके लिए क्रूशियल रह सकता है। वहीं दोस्तों आपके लिए श्रीलंका की तरफ से महेश तीक्षणा और वेनेंदो असरंगा, इन दोनों प्लेयरों को तो मैक्सिमम लोग अपनी टीम में लेंगे ही लेंगे और काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे चरित असलांका, वो भी राइट आर्म ओवर ब्रेक बॉलिंग कर लेते हैं, स्पिन बॉलिंग कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे श्रीलंका की टीम एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर खिला सकती है, धनंजय डी सिल्वा। अगर पिच का स्पिन नेचर हुआ तो धनंजय डी सिल्वा को श्रीलंका की टीम मौका दे सकती है, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कमाल कर सकता है। तो आपको चीज ध्यान में रखनी है। देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे स्पिन का इसलिए बोला क्योंकि लास्ट मैच जो हुआ था अब अफगानिस्तान का, उसमें स्पिन ने अच्छा खासा फेवर किया। फिर भी दोस्तों आपको याद रखना है कि आपको फाइनल Pitch Report देख के ही टीम बनानी है और फाइनल Pitch Report मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड करूंगा और Telegram का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और दोस्तों अगर यहाँ पे पिच के अंदर स्विंग हुई उस केस में आपके लिए फजल हक फारूक इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, नवीन उल हक इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पे श्रीलंका की तरफ से आपके लिए दिलशान मधुशंका और अविस्ता फर्नांडो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं अगर आपको पिच के अंदर स्विंग देखने को मिली तो। लेकिन दोस्तों लास्ट मैच में स्पिन को काफी फेवर हुआ था तो ये चीज आप मान के चल सकते हो। वहीं दोस्तों लास्ट मैच जो हुआ था अफगानिस्तान का इस ग्राउंड के ऊपर, उसमें दोस्तों यहाँ पे सेकंड इनिंग के अंदर थोड़ा बहुत ड्यू भी देखा गया था, लेकिन दोस्तों बहुत कम चांस होता है कि यहाँ पे ड्यू आता है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि आप कैसे जीत सकते हो महिंद्रा थार और मर्सिडीज ए क्लास लिमोजिन। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करना है। और अगर दोस्तों आप My11Circle ऐप के अंदर मेगा लीग जीतते हो तो आप जीत सकते हो first prize as a Mahindra Thar. अब My11Circle ऐप पे ही क्यों खेलना है? क्योंकि दोस्तों My11Circle ऐप पे आपको सबसे कम कंपटीशन देखने को मिलेगा as compare to other fantasy platform. और इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप एशिया टी ट्वेंटी के अंदर My11Circle App पे लीडर बोर्ड टॉप करते हो तो आप जीत सकते हो Mercedes A class limousine as a first prize. और दोस्तों हमारे सब्सक्राइबर के लिए एक खास चीज है कि अगर आप अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है उससे My11Circle App को डाउनलोड करते हो और कुछ अमाउंट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा पांच हजार रुपए का कैश बोनस, या फिर दोस्तों आप हमारा कूपन कोड D5000 भी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle App डाउनलोड कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप हमारे लिंक से डाउनलोड करोगे तो आपको मिलेगा 20% extra cash on your first deposit. इतने सारे ऑफर कोई भी फैंटेसी ऐप नहीं दे रहा है, तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle App डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Playing 11 of Sri Lanka with batting order. देखो दोस्तों ये प्रिडिक्टेड Playing 11 है, अगर इस Playing 11 में कोई एक या दो चेंज होगा तो वो चीज मैं आपको बाद में Telegram पे बता दूंगा। तो दोस्तों श्रीलंका की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे पाथुम निशांका और कुशल मेंडिस, और 3 नंबर पे बैटिंग करने आ सकते हैं चरित असलांका। यानी दोस्तों श्रीलंका की तरफ से ये 3 प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों श्रीलंका की तरफ से मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे दानुष्का गुणथिलका, भानुका राजपक्षा, दासुन सनाका और सी करुणारत्ने, और बॉलिंग की कमान संभालेंगे वेरेंदु असरंगा, सी करुणारत्ने, महेश तीक्षणा, असीता फर्नांडो और दिलशान मधुशनाका। दोस्तों लास्ट मैच में यही Playing 11 थी, तो मोस्ट प्रोबेबली यही Playing 11 रह सकती है। अगर श्रीलंका की टीम यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पिनर को मौका देती है तो प्रवीण जयविक्रमा को मौका दे सकती है या फिर जेफरी वंडरसे को मौका दे सकती है। आपको चीजें ध्यान में रखनी है। अब दोस्तों अगर हम बात करें सेफ ऑप्शन, तो कुशल मेंडिस आपके लिए सेफ है, पाथुम निशांका सेफ है स्मॉल लीग के लिए। उसके बाद आपके लिए सेफ रह सकते हैं दासुन सनाका, विनेंदु असरंगा, महेश तीक्षणा और सी करुणारत्ने, ये 4-5 प्लेयर सेफ रह सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से, तो देखो दोस्तों यहाँ पे आपके लिए चरित असलांका और दानुष्का गुणथिलका, इन दोनों प्लेयरों का सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा, तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। और दोस्तों चरित असलांका इस मैच में बॉलिंग भी कर सकता है अगर Sharjah की पिच स्पिन को फेवर करती हुई मिली तो, तो ये प्लेयर थोड़ा क्रूशियल रह सकता है। उसके बाद दोस्तों थिक्षाणा है पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दासुन सनाका ने लास्ट मैच में अच्छी पारी खेली, तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अफगानिस्तान की तरफ से मुजीबुर रहमान थोड़ा क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है, साथ में दोस्तों फजल हक फारूकी भी क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है। फारूकी ने पहला मैच जो इनके खिलाफ खेला था श्रीलंका के खिलाफ, उसमें 3 विकेट चटकाए थे, आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। वहीं दोस्तों Sharjah की पिच थोड़ा स्पिन को फेवर करती है और Mujeebur Rahman right arm off break spin bowling करता है। और दोस्तों यहाँ पे श्रीलंका की टीम में दानुष्का गुणाथिलका लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, चरित असलांका लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और भानुका राजपक्षा उल्टे हाथ से बैटिंग करते हैं। यानी ये 3 प्लेयर उल्टे हाथ से बैटिंग करते हैं, तो मुजीबुर रहमान का शिकार बन सकता है इनमें से कोई, तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। बाकी दोस्तों मैंने आपको सेफ ऑप्शन बता दिए, मैंने आपको ग्रैंड लीग की रिस्की पिक भी बता दी है। मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे समझ में आ गया होगा।
वहीं दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ पे पिच थोड़ा बहुत स्विंग ऑफर करेगी तो आपके लिए असीता फर्नांडो और दिलशान मधुशंका काफी क्रूशियल रह सकते हैं। और दोस्तों दिलशान मधुशंका ने लास्ट मैच में कमाल की बॉलिंग की थी, हालांकि विकेट एक ही मिला था, लेकिन दोस्तों काफी कम रन दिए थे, तो आपको इस प्लेयर पे भी आप फोकस करके चल सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। तो दोस्तों अगर हम बात करें playing eleven of Afghanistan with batting order, देखो दोस्तों अफगानिस्तान की तरफ से आपके लिए ओपनिंग करने आएंगे हजरतुल्लाह जजाई और रहमानुल्लाह गुरबाज, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं इब्राहिम जादरान। यानी दोस्तों अफगानिस्तान के लिए ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद दोस्तों अफगानिस्तान के लिए मिड ऑर्डर की कमान संभालेंगे नजीबुल्लाह जादरान, करीम जन्नत, मोहम्मद नबी और राशिद खान, और बॉलिंग की कमान संभालेंगे राशिद खान, नवीन उल हक, मुजीबुर रहमान, फजल हक फारूकी, अजमतुल्लाह उमर जजाई खेल सकते हैं। अगर ये प्लेयर ना खेलेगा तो यहाँ पे नूर अहमद को मौका मिल सकता है, फरीद अहमद मलिक को मौका मिल सकता है, या फिर दोस्तों अगर किसी एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाना चाहिए अफगानिस्तान की टीम तो वो एच शाहिदी को मौका दे सकती है या उस्मान गानी को मौका दे सकती है। और दोस्तों यहाँ पे कुछ और की बॉलिंग मोहम्मद नबी भी कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें अफगानिस्तान की तरफ से सेफ ऑप्शन, तो आपके लिए जजाई सेफ है, गुरबाज सेफ है, जादरान सेफ है, नबी सेफ है, राशिद खान सेफ है, उसके बाद मुजीब सेफ है, उसके बाद फजल हक फारूकी सेफ रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नवीन उल हक डेथ में बॉलिंग करने आते हैं, सिलेक्शन थोड़ा कम होगा, और दोस्तों नवीन उल हक थोड़ा स्लोअर और कटर बॉल ज्यादा मारते हैं, और Sharjah के ग्राउंड के ऊपर स्लोअर फेंकने वाला बॉलर या कटर फेंकने वाला बॉलर थोड़ा इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो नवीन उल हक आपके लिए ग्रैंड लीग में काफी क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप ये मान के चलो कि यहाँ पे श्रीलंका के जो बॉलर वो कमाल करेंगे तो करीम जन्नत की बैटिंग आ सकती है और प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब देखो दोस्तों दूसरी सबसे बात क्या है कि यहाँ पे हजरतुल्लाह जजाई है, ये उल्टे हाथ से बैटिंग करते हैं, और नजीबुल्लाह जादरान भी उल्टे हाथ से बैटिंग करते हैं अफगानिस्तान की टीम में। और यहाँ पे दोस्तों श्रीलंका की टीम में Charith Asalanka right arm off break bowling कर सकते हैं और महेश तीक्षणा भी right arm off break bowling कर सकते हैं। तो हो सकता है दोस्तों तीक्षणा तो फोर श्योर इनके सामने बॉलिंग करने आएंगे, लेकिन हो सकता है एक आधा ओवर असलंका को मिल जाए। और ये आप चीज आपको ध्यान में रखनी है कि right arm off break bowler है वो लेफ्ट हैंड बैट्समैन को आउट कर सकता है। बाकी दोस्तों आपको पता है कि मुजीब अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, राशिद अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। अगर नूर अहमद खेलेंगे तो आपके लिए डिफरेंशियल प्लेयर रह सकता है, आपको चीजें ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों अब हम करते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों प्लेयर कंपैरिजन करेंगे सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात करेंगे विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर में दोस्तों हमारे पास श्रीलंका की तरफ से कुशल मेंडिस ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में साठ रन बनाए थे। दिनेश चांडीमल लास्ट मैच नहीं खेले थे। वहीं दोस्तों अफगानिस्तान की तरफ से रहमानुल्लाह गुरबाज ओपनिंग की थी, लास्ट मैच में ग्यारह रन बनाए थे, और अफसर जजाई लास्ट मैच नहीं खेले थे। सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। रीजन क्या, दोनों विकेट कीपिंग करेंगे और दोनों आपको विकेट कीपिंग में कैच भी दिलवाएंगे और टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो मैं आपको बता दूं, अगर आप फजल हक फारूकी और मुजीबुर रहमान और नवीन उल हक इन पे ज्यादा ट्रस्ट दिखा रहे हो तो आप यहाँ पे कुशल मेंडिस को ड्रॉप कर सकते हो। अगर आप महेश तीक्षणा और उनके साथ दिलशान मधुशनका पे ज्यादा ट्रस्ट दिखा रहे हो तो आप रहमानुल्लाह गुरबाज को ड्रॉप कर सकते हो। तो आपको ये रिस्क लेना है, ग्रैंड लीग के अंदर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी सेफ दोनों ही प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं। दोस्तों अगर हम बात करें बैट्समैन के बारे में, देखो दोस्तों बैट्समैन हमारे पास श्रीलंका की तरफ से दानुष्का गुणाथिलका चार नंबर बैटिंग करने आए थे, ग्यारह रन बनाए थे। चरित असलांका तीन नंबर बैटिंग करने आए थे, एक रन बनाया था। पाथुम निशांका ने ओपनिंग की थी, बीस रन बनाए थे लास्ट मैच में। और भानुका राजपक्षा पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में दो रन बना के आउट हो गए थे। वहीं दोस्तों हमारे पास अफगानिस्तान की तरफ से नजीबुल्लाह जादरान चार या पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में तैंतालीस रन बनाए थे। हजरतुल्लाह जजाई ने ओपनिंग की थी, तेईस रन बनाए थे। उस्मान गनी लास्ट मैच नहीं खेले थे, आई जादरान खेले थे, तीन नंबर बैटिंग करने आए थे, बयालीस रन बनाए थे। और वहीं दोस्तों ये वाला मैच एच साइदी भी खेल सकते हैं। सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो आपका फर्स्ट चॉइस यहाँ पे है नजीबुल्लाह जादरान, सेकंड चॉइस आप हजरतुल्लाह जजाई और इब्राहिम जादरान में से किसी एक को दे सकते हो। वहीं दोस्तों आपके लिए श्रीलंका की तरफ से फर्स्ट चॉइस आप पाथुम निशांका, सेकंड चॉइस आप दानुष्का गुणाथिलका और चरित असलांका में से किसी एक को दे सकते हो। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो यहाँ पे दानुष्का गुणाथिलका और चरित असलांका इन दोनों का सिलेक्शन बहुत कम रहने वाला है श्रीलंका की तरफ से। यानी दोस्तों अगर आप अफगानिस्तान की तरफ से फजल हक फारूकी, मुजीबुर रहमान और नवीन उल हक इन तीनों बॉलरों पे जो पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे ज्यादा ट्रस्ट दिखाते हो, और अगर आप टॉप ऑर्डर के बैट्समैन पाथुम निशांका और कुशल मेंडिस को ड्रॉप करते हो तो आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम में दानुष्का गुणाथिलका और चरित असलांका के कॉम्बो के साथ जा सकते हो, जो कि तीन और चार नंबर में बैटिंग करने आएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हजरतुल्लाह जजाई के लिए महेश तीक्षणा खतरा रह सकते हैं, या फिर अगर चरित असलांका को किस्मत से एक और मिल जाए तो हो सकता है पावर प्ले में ये प्लेयर बॉलिंग करने आए, लेकिन चांस कम है। लेकिन हजरतुल्लाह जजाई के लिए महेश तीक्षणा थोड़ा खतरा रह सकते हैं। वहीं दोस्तों मैं आपको बता दूं अगर एच शाहिद या उस्मान गानी में से खेले तो प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। बाकी दोस्तों भानुका राजपक्षा का भी थोड़ा सिलेक्शन कम होगा, तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। दोस्तों अगर हम बात करें ऑलराउंडर के बारे में, देखो दोस्तों ऑलराउंडर हमारे पास श्रीलंका की तरफ से दासुन सनाका लास्ट मैच में छह या सात नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में पैंतालीस रन आए थे। वानिंदु हसरंगा लास्ट मैच में दो विकेट दो run. Dhananjaya de Silva last match नहीं खेले थे, ये वाला मैच धनंजय डी सिल्वा भी खेल सकते हैं दोस्तों। क्यों खेल सकते हैं? क्योंकि पिच थोड़ा बहुत स्पिन को फेवर करती है और धनंजय डी सिल्वा यहाँ पे बैटिंग भी कर सकते हैं, तो आपको चीज ध्यान में रखनी है कि धनंजय डी सिल्वा भी ये मैच खेल सकते हैं। उसका Karunaratne right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो विकेट सोलह रन। वहीं दोस्तों हमारे पास अफगानिस्तान की तरफ से मोहम्मद नबी लास्ट मैच में आठ रन कोई विकेट नहीं। करीम जन्नत दोनों मैचों में लगातार कोई परफॉर्मेंस का मौका ही नहीं मिला है। और Azmatullah Omarzai right arm fast medium bowling करते दोनों मैचों में फ्लॉप रहे। सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो first choice Mohammad Nabi, second choice Wanindu Hasaranga, third choice आपके लिए सी करुणारत्ने। अगर आप चार ऑलराउंडर के साथ जाना चाहो तो आप दासुन सनाका को मौका दे सकते हो। बाकी तीन ऑलराउंडर आपके लिए नबी, हसरंगा और करुणारत्ने सेफ रह सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ, अगर धनंजय डी सिल्वा खेले तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकता है आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर। उसके बाद अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर मौका दो तो आप के जन्नत को मौका दे सकते हो एक आधी टीम के अंदर। तो दोस्तों अगर हम बात करें बॉलिंग के बारे में, देखो दोस्तों बॉलिंग मेरे पास श्रीलंका की तरफ से नुआन तुषारा लास्ट मैच नहीं खेले थे, दिलशान मधुशनका खेले थे, एक विकेट लिया था।
जे वंडर से लास्ट मैच नहीं खेले थे, असिस्ता फर्नांडो खेले थे, एक विकेट लिया था, दस रन बनाए थे। Maheesh Theekshana right arm off break bowling करते, लास्ट मैच में एक विकेट। पथिराना लास्ट मैच नहीं खेले थे। वहीं दोस्तों हमारे पास अफगानिस्तान की तरफ से Rashid Khan right arm leg break bowling करते हैं, इसी ग्राउंड पे लास्ट मैच में तीन विकेट लिए थे। Mujeebur Rahman right arm off break bowling करते हैं, तीन विकेट लिए थे इस ग्राउंड पे लास्ट मैच में और दो विकेट लिए थे उससे पहले वाले मैच में। Naveen ul Haq right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। और Fazal Farooqi left arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। अगर दोस्तों हम बात करें सेफ ऑप्शन तो फर्स्ट है राशिद खान, सेकंड है मुजीबुर रहमान, थर्ड है मसीह तीक्षणा, ये तीन प्लेयर तो आपके लिए फिक्स है। उसके बाद आप यहाँ पे नवीन उल हक और फजल हक फारूकी में किसी एक को मौका दे सकते हो अगर आप चार या पांच बॉलर के साथ जाना चाहो। और यहाँ पे दोस्तों आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप दिलशान मधुशंका को अपनी ग्रैंड लीग की टीम में मौका दे सकते हो, काफी क्रूशियल प्लेयर रह सकता है। और अगर दोस्तों श्रीलंका की टीम को स्पिनर को खिलाती है तो प्लेयर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपके लिए एक डेमो टीम बनाई जिसमें मैंने विकेट कीपर में लिया है कुशल मेंडिस और आर गुरबाज को, बैटिंग में लिया नजीबुल्लाह जादरान, सी एस लंका, हजरतुल्लाह जजाई और पाथुम निशांका को, ऑलराउंडर में लिया मोहम्मद नबी और वानिंदु हसरंगा को, और बॉलिंग में लिया राशिद खान, मुजीबुर रहमान और महेश तीक्षणा को। देखो दोस्तों इस टीम में आप क्या कर सकते हो, अगर चेंज करना हो तो यहाँ पे करुणारत्ने को मौका दे सकते हो, अगर आपको चेंज और करना हो तो यहाँ पे आप फजल हक फारूक या नवीन उल हक में से किसी एक को मौका दे सकते हो या दोनों के साथ जा सकते हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप दिलशान मधुशंका या विस्ता फर्नांडो में से किसी को मौका दे सकते हो। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये सेफ टीम है, डेमो टीम है, फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। इस टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों हसरंगा, राशिद खान, मोहम्मद नबी, मुजीबुर रहमान, इन चार बंदों पे सब लोग फोकस करेंगे, आप इनमें बना सकते हो। अगर दोस्तों आपको लगे कि असलांका बॉलिंग कर सकते हैं तो उस केस में एक आधी टीम में वाइस कैप्टन बनाने का रिस्क ले सकते हो। बाकी दोस्तों डेमो टीम में फाइनल आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया है तो यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। देखो दोस्तों My11Circle App पे अगर आप लीडर बोर्ड टॉप करते हो तो आपको मिलेगा Mercedes A class limousine as a first prize. और लीडर बोर्ड टॉप करने के लिए आपको या तो मेगा लीग खेलना होगा या आपको 99 वाला कॉन्टेस्ट खेलना होगा। और दोस्तों अगर आप हमारे लिंक से अभी डाउनलोड करते हो और कुछ अमाउंट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा पांच हजार रुपये का कैश बोनस, या फिर दोस्तों आप हमारा coupon code D five thousand use कर सकते हो। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle App डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से अफगानिस्तान और श्रीलंका के बीच होने वाले एशिया कप के सुपर फोर के मैच की मैच प्रिडिक्शन, Pitch Report और Playing XI। मैं आशा करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद। This game is financially risky and habit forming. Please play responsibly.